नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। दिल्ली BJP नेता तजिंदर पाल सिंह बग्गा को बड़ी राहत मिली है। पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने बग्गा की गिरफ्तारी पर फिलहाल रोक लगा दी है। आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल के लिए ये बड़ा झटका है। जिस तरीके से पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने इस पूरे मामले पर सुनवाई करते हुए फिलहाल तजिंदर पाल सिंह बग्गा की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। 5 जुलाई तक Punjab police अब तजिंदर पाल सिंह बग्गा को गिरफ्तार नहीं कर पाएगी। जिस तरीके से हाई कोर्ट ने ये बड़ा फैसला सुनाया है, तो जाहिर तौर पर ये पंजाब सरकार, भगवंत मान सरकार और साथ ही आम आदमी पार्टी के लिए बड़ा झटका है। साफ तौर पर कोर्ट ने ये कहा है कि गर्मियों की छुट्टियों के बाद ही इस पूरे मामले पर कोर्ट सुनवाई करेगी। दरअसल हाल ही में दिल्ली BJP नेता तजिंदर पाल सिंह बग्गा को Punjab police ने गिरफ्तार किया था और उनकी गिरफ्तारी के बाद उन्हें पंजाब लेकर Punjab police जा रही थी, लेकिन इसी बीच हरियाणा के कुरुक्षेत्र में आ, उनका काफिला जो है हरियाणा पुलिस ने रोक दिया, जिसके बाद बग्गा को वापस दिल्ली लाया गया और फिलहाल वो Punjab police की हिरासत में नहीं है। लेकिन उसके बाद भी कोशिशें लगातार जारी थी कि लेकिन इससे पहले ही पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने तजिंदर पाल सिंह बग्गा पर यह बड़ा फैसला सुना दिया है, जिसमें कोर्ट ने साफ तौर पर कहा है कि उन पर 5 जुलाई तक कोई कार्रवाई नहीं की जाए और उसके बाद ही कोर्ट इस पूरे मामले पर सुनवाई करेगा। तो फिलहाल कपिल मिश्रा जो कि BJP के नेता हैं, उनका ट्वीट सामने आया है, जिसमें उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा है कि बेशर्म केजरी के मुंह पर एक बार फिर कालिख पुती है। जिस तरीके से ये तजिंदर पाल सिंह बग्गा को लेकर पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने 5 जुलाई तक उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। तमाम तरीके के लोगों के ट्वीट सामने आ रहे हैं। साफ तौर पर लोग ये कह रहे हैं कि ये जो तानाशाही अरविंद केजरीवाल दिखा रहे थे, कहीं ना कहीं उस पर एक बड़ा तमाचा जो है वो पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने जड़ा है। जिस तरीके से ये बड़ा फैसला उनकी तरफ से सुनाया गया है। आपको ये बता दें कि तजिंदर पाल सिंह बग्गा की जिस दिन गिरफ्तारी Punjab police ने की थी, लेकिन हरियाणा के कुरुक्षेत्र में हरियाणा पुलिस ने उन्हें रोक लिया और उसके बाद बग्गा को वापस दिल्ली लाया गया। लेकिन इस पूरे मामले में उस दौरान कई घंटों के सियासी ड्रामे के बीच Punjab police ने पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था और पंजाब की ओर से दायर याचिका पर हाई कोर्ट ने हरियाणा पुलिस से जवाब तलब किया था। दूसरी तरफ तजिंदर पाल सिंह बग्गा और BJP के नेता सड़क पर उतर आए थे। इस पूरे मामले में ही आज सुनवाई हुई है और खबर ये भी थी कि Punjab police दरअसल ये कोशिश में थी कि हरियाणा हाई कोर्ट से आ, किसी भी तरह की राहत बग्गा को मिले इससे पहले ही उन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाए। लेकिन इस बीच बड़ी खबर यही है कि पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट से तजिंदर पाल सिंह बग्गा को इस पूरे मामले में ये बड़ी राहत मिली है, जिसके बाद बग्गा का वीडियो भी सामने आया है, जिसमें उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि उन्हें न्यायपालिका पर पूरा भरोसा है। उन्होंने साथ ही ये भी कहा कि देश के न्यायालय ने दिखा दिया कि किसी भी व्यक्ति को अपने आप को कानून से ऊपर नहीं समझना चाहिए। लेकिन इसी के साथ साथ उन्होंने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को भी चुनौती दे दी। उन्होंने कहा कि केजरीवाल एक नहीं, चाहे उन पर एक हजार एफ I R दर्ज करा लें, लेकिन वो सवाल पंजाब में आम आदमी पार्टी से करते रहेंगे। वो ये सवाल पूछते रहेंगे कि आखिर खालिस्तानियों पर अरविंद केजरीवाल ने कोई कार्रवाई क्यों नहीं की, आखिर गुरु ग्रंथ की बेअदबी करने वालों पर कार्रवाई क्यों नहीं की गई। ये तमाम चीजें हैं, ये तमाम सवाल हैं जो वो आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल से पूछते रहेंगे, फिर चाहे उन पर एक नहीं एक हजार एफ I R दर्ज करा ली जाए। इतना ही नहीं, इस दौरान उन्होंने तमाम मीडिया कर्मियों और साथ ही पार्टी के कार्यकर्ताओं और पार्टी के नेताओं को धन्यवाद भी दिया कि किस तरीके से इस पूरे मामले पर तमाम जो लोग थे उनका सपोर्ट तजिंदर पाल सिंह बग्गा को मिलता रहा, क्योंकि जिस गैर कानूनी ढंग से, जिस तरीके से Punjab police ने बग्गा को गिरफ्तार किया था, इस पूरे मामले पर काफी बवाल राजधानी दिल्ली से लेकर हरियाणा और पंजाब तक देखने को मिला। सबसे बड़ी बात यह थी कि जब Punjab police ने तजिंदर पाल सिंह बग्गा को उनके घर से गिरफ्तार किया तो उन्हें पगड़ी भी नहीं पहनने दी और साथ ही उनके पिता ने इस बात का खुलासा किया था कि Punjab police के जवानों ने उनके साथ मारपीट की है। और खुलासा इसमें यह भी हुआ है कि जिस डीएसपी को बग्गा को गिरफ्तार करने के लिए भेजा गया था, उस डीएसपी के दरअसल इस तरीके से ड्रग सिंडिकेट, ड्रग तस्करी करने वालों के साथ लिंक है। ये बड़ा खुलासा इस पूरे मामले में जो BJP के नेता हैं उनकी तरफ से ही किया गया था। तो किस तरीके से पंजाब में आम आदमी पार्टी सत्ता का दुरुपयोग कर रही है, किस तरीके से Punjab police जो आतंक को सबक सिखाने के लिए जानी जाती है, जो आतंक को एक परास्त करने के लिए जानी जाती है, लेकिन उस Punjab police का दुरुपयोग किस तरीके से करना है, ये आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल बखूबी तरीके से दिखा रहे हैं। आपको बता दें, न सिर्फ तजिंदर पाल सिंह बग्गा बल्कि इसके अलावा कुमार विश्वास, अलका लांबा, नवीन जिंदल जैसे लोगों के खिलाफ भी Punjab police का इस्तेमाल करते हुए ही आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल ने एफआईआर दर्ज कराई है। हालांकि इस पूरे मामले में कुमार विश्वास को भी पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट से बड़ी राहत मिल चुकी है और साफ तौर पर पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने इस पर टिप्पणी करते हुए ये कहा था कि ये जो एफआईआर है, ये जो पूरा मामला है, ये सिर्फ और सिर्फ राजनीति से प्रेरित है। तो ये बड़ी बात पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट की ओर से कही गई थी और अब ये बड़ी राहत जो है वो तजिंदर पाल सिंह बग्गा को मिली है। लेकिन आपको ये भी बता दें कि सात मई को दरअसल बग्गा की गिरफ्तारी के बाद आ, उनके खिलाफ Mohali कोर्ट ने नया गिरफ्तारी वारंट भी जारी किया था। Mohali कोर्ट ने Punjab police की साइबर क्राइम ब्रांच से तजिंदर पाल सिंह बग्गा को गिरफ्तार कर कोर्ट के सामने पेश करने के लिए आ, कहा था। वो नोटिस भी सामने आया है और जानकारी के मुताबिक पंजाब के Mohali की कोर्ट ने सात मई को दिल्ली BJP के प्रवक्ता तजिंदर पाल सिंह बग्गा के खिलाफ नया गिरफ्तारी वारंट जारी किया है। Mohali के न्यायिक मजिस्ट्रेट ने गिरफ्तारी वारंट जारी करते हुए Punjab police की साइबर क्राइम ब्रांच से बग्गा को गिरफ्तार करने और साथ ही कोर्ट में पेश करने के लिए कहा है। मामले की अगली सुनवाई तेईस मई को रखी गई है, लेकिन इससे पहले ही कि Punjab police गिरफ्तार बग्गा को कर पाती। पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने इस पूरे मामले पर यह बड़ा फैसला सुना दिया है। आपको ये भी बता दें कि बग्गा के खिलाफ Punjab police की क्राइम ब्रांच ने आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए, पाँच सौ पाँच, पाँच सौ पाँच दो और पाँच सौ छह के तहत मामला दर्ज किया था और इस पूरे मामले में कोर्ट ने ये वारंट जारी कर बग्गा को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश करने के लिए कहा है। लेकिन फिलहाल जो हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया है उसमें साफ तौर पर यह कहा है कि अगर बग्गा से कोई पूछताछ करनी है तो उसके लिए उन्हें बग्गा के घर जाना होगा। अधिकारी जाकर उनसे पूछताछ कर सकते हैं, लेकिन उन्हें गिरफ्तार नहीं कर सकते। ये साफ तौर पर पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट की ओर से कहा गया है। तो फिलहाल आपको बता दें, तजिंदर पाल सिंह बग्गा के खिलाफ Punjab police की ओर से पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में ये याचिका दाखिल की गई थी, जिस पर पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में जस्टिस चितकारा की कोर्ट ने इस पूरे मामले पर सुनवाई की है और 5 जुलाई तक तजिंदर पाल सिंह बग्गा की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है, जो कि आम आदमी पार्टी के लिए बड़ा झटका है। वहीं सुनवाई की शुरुआत में ये भी कहा गया कि हेबियस कॉर्पस की याचिका में कहीं भी बग्गा का जिक्र नहीं था, सिर्फ पुलिस अधिकारियों का जिक्र है। वहीं इस पूरे मामले में कोर्ट ने Delhi Police को पार्टी बनाने की एप्लीकेशन को भी मंजूर कर लिया है, लेकिन बग्गा के खिलाफ मामले को खारिज करने की याचिका पर बहस जब हो रही थी तो पंजाब सरकार के वकील पुनीत बाली ने इसका विरोध किया। उन्होंने कहा कि कोई भी इंसान कानून से बड़ा नहीं है, इन्वेस्टिगेशन पर स्टे ना लगाया जाए। वहीं पंजाब सरकार ने कहा कि बग्गा को जांच में शामिल होना चाहिए। कोर्ट में यह भी पंजाब सरकार की ओर से दलील दी गई कि दरअसल बग्गा पर चार एफआईआर पहले ही दर्ज हैं और जांच में वो सहयोग नहीं कर रहे हैं। हालांकि उनकी तरफ से इतना जरूर कहा गया, पुनीत बाली जो कि पंजाब की ओर से जो वकील थे उन्होंने कड़ा विरोध करते हुए कहा कि अगर इस तरह से कोई भी कानून के साथ खिलवाड़ करने लगा तो सारा सिस्टम ही फेल हो जाएगा। बग्गा को जांच में शामिल होने को कहा जाए हम उनको गिरफ्तार नहीं करेंगे, ये पुनीत बाली की ओर से कहा गया। हम उनके घर जाकर जांच करने के लिए तैयार हैं। वहीं कोर्ट ने कहा कि अगर पूछताछ करनी है तो Punjab police के सीनियर अधिकारी बग्गा के घर जाकर पूछताछ कर सकते हैं। ये बड़ी बात पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट की ओर से कही गई है। तो कुल मिलाकर इस पूरे मामले पर तजिंदर पाल सिंह बग्गा, जो कि दिल्ली BJP के बड़े नेता हैं, प्रवक्ता हैं, और उनकी गिरफ्तारी पर फिलहाल ये रोक लग चुकी है। 5 जुलाई तक Punjab police किसी भी तरीके से बग्गा को गिरफ्तार नहीं कर पाएगी। ये बड़ा फैसला पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने सुनाया है। वहीं आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल के लिए ये बड़ा झटका है, जो कि दिल्ली BJP नेता तजिंदर पाल सिंह बग्गा पर धार्मिक माहौल बिगाड़ने, सांप्रदायिक माहौल बिगाड़ने और लोगों को बांटने और तमाम बड़े आरोप उन पर लगाए गए थे। आपको बता दें, तजिंदर पाल सिंह बग्गा पर दरअसल द कश्मीर फाइल्स के दौरान जो केजरीवाल ने बयान दिया था और उस पर बग्गा का जो बयान था, उन्होंने कहा था कि केजरीवाल देश विरोधी हैं, उस पर ये एफआईआर दर्ज की गई थी, जिसके बाद इस पूरे मामले ने तूल पकड़ा और इस तरीके से बग्गा को गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन फिलहाल कोर्ट ने भी अब आम आदमी पार्टी और पंजाब की पुलिस को बड़ा झटका दिया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।